हेलो बच्चो वेलकम बैक होप यू और गुड तो आज हम लोग उस मैतेमेटिकल थेओरी को सुरू करते हैं जिसको कि हम थॉमस यंग के एकस्पेरिमेंट के साथ जोड़ सकते हैं तो अगर हम देखें एक थॉमस यंग के एकस्पेरिमेंट के लिए तो सबसे पहले आपके पास एक सोर्स एस वन है एक सोर्स एस टू है जो दो स्लिट थी उसको ऐसे माना गया और सामने स्क्रीन यह है जहां पर हम इंटर्फरेंस पाइटन को देख रहे हैं अगर हम इसको रे हम जुरो जस्ट ओरीजिन मान ले ओरीजिन पॉइंट है इससी तरह हो उस्क्स सभाई ने बहुत सहे उपन ले ली है अब आप क्या कर सकते हो रियर फियो कि साब से आप सes e 1 को एक रिय से मिला सक्ते हो आप देखevery हो इसमें क्या हुआ अपसो से वन को एक रिय से मिला सक तो अगर इस डाइग्राम को हम इस तरह से continue रखें तो हम यह पाते हैं कि हम अलग-अलग point पर origin के लिए भी बना सकते हैं कुछ इस तरह का डाइग्राम शो कर सकते हैं हमारे लिए क्या interest है इस तरह की diagram को बनाने का हमारा interest यहाँ पर यह है कि हम देखते हैं कि जो wave यहाँ से point 1 तक पहुँचेगी और जो wave S2 से point 1 तक पहुँचेगी यह दोनों के रास्ते बराबर नहीं है इन दोनों के रास्तों में अंतर है हाना यहाँ से S1 से 1 तक का रास्ता छोटा है S2 से 1 तक का रास्ता बड़ा है तो रास्तों में अंतर आपको दिखाई पड़ा है अब रास्तों में अगर अंतर दिखाई पड़ा है तो इसका असर कहां पड़ेगा इसका असर phase पर पड़ेगा तो phase जो term होता है जो किसी wave की किसी particular time पर किसी particular location पर क्या स्थिति इसको समझाने के लिए होता है तो उस पर इसका असर पड़ता है and you must know that कि अगर हमारे पास दो waves के बीच में phase difference मालूम है तो हम उनकी बीच में एक path difference भी calculate कर सकते हैं तो एक formula अभी पढ़ लूँ इस जीच को हम आगे और अच्छे तरीके से समझते जाएंगे फिलहाल path difference is equal to lambda upon 2pi is equal to phase difference इस तरह का एक formula हमारे पास already है तो delta x is lambda upon 2pi delta phi तो delta phi phase हो जाएगा तो हमारा interest यहाँ पर इन दोनों इस point से लेके और इस point तक जाने में यानि S1 से 1 तक जाने में और S2 से 1 तक जाने में हम अलग-अलग लंबाई के रास्ते चुनेंगे हम इस रास्ते को चुनेंगे S1 से 1 तक जाने में 2πi by lambda of the path difference, तो अगर path difference है, तो हम phase difference होगा, और हम इस phase difference को, मानलो, delta के form में represent कर रहे हैं, तो कहने का मतलब यह है, कि अपनी mathematics की सुरुवारत करने से पहले, हम यह बता देते हैं, कि जब कोई wave S1 से 1 तक जाएगी, तो उसका जो phase होगा, और जो wave S2 से 1 तक जाएगी, उसका जो phase होगा, वो दोनो phase same नहीं होगा, क्यों same नहीं होगा, चुकि दोनों रास्ते बराबर लंबाई के नहीं है, अगर रास्ते बराबर लंबाई के नहीं है, इसका मतलब रास्तों में अंतर है, path difference है, अगर path difference है, तो इस फार बोले किसा आपसे face difference होगा और face difference को आपने एक delta simple से ले लिया है तो अगर हम इस चीज को summarize करें तो हम एक simple सा diagram यहाँ पर आपके लिए बना सकते हैं कि माल लीजिए आपके पास कोई source S1 है वो यहाँ तक गया यह कोई source S2 है यहाँ से light गई तो इस light को यहाँ से जो रे जा रही है इसको हम लिखते हैं Y1 बराबर A1 sin omega T और जो यहाँ से light जा रही इसको लिख सकते हैं Y2 बराबर A2 sin omega T प्लस कोई phase delta तो जो दो waves यहाँ से जा रही है और यहाँ से जा करके जो point P पर superimpose करेंगी वो wave कौन सी है Y1 यह और Y2 यह तो यहाँ पर लिखेंगे यही आप लिख सकते हो मान लिजी हमारे पास तो यहाँ पर हम कहेंगे let us consider two light waves S1 and S2 जिन दोनों light wave की frequency same है और frequency same होने के साथ-साथ उनके बीच में एक phase difference है delta का जिसना कि मैंने बताया इस part difference की वज़े से है तो अगर आपने S1, S2 को चुल लिया और point P को चुल लिया ना इनके बीच की दूरी आप बदल रहे हो ना point observation point को आप change कर रहे हो तो इसका मतलब है S1 और S2 की बीच S1 P और S2 P की बीच का path आपने fix कर दिया तो part difference fix हो गया तो phase difference fix हो गया तो इसका मतलब है यह जो point है delta यह कब बदलेगा यह तब बदलेगा जब हम अपना observation point अपना यहां से बदलें तो observation point हमने कहीं choose कर लिया तो delta है यहां कहीं choose कर लोगे तो सकता है delta कुछ और हो जाए माल और delta की value यहां पर आने पर कुछ pi by 4 है यहां आने पर हो सकता है pi by 6 हो जाए यहां आने पर हो सकता है 0 भी हो जाए अगर दोनों path बराबर हो जाएंगे तो part difference 0 हो जाएगा तो phase difference भी 0 हो सकता है तो यह एक ऐसा term है जो की change हो सकता है observation point के हिसाब से तो हम यहां पर कहेंगे कि माल लीजी हमारे पास मतलब एक situation है जहां दो light source है S1 और S2 और इन दोनों light source की जो frequency हो सेम है इनका amplitude A1 A2 है अब A1 A2 हम सेम भी मान सकते है अभी थोज़ ज़र के लिए अलग अलग ले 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 करके S2P तक की बीच की जो दूरी है इसमें जो path का difference है उसकी वज़े से एक phase difference है तो हमारे पास क्या हो जाएगा we have we have y1 is equal to A1 sine omega t y2 is A2 sine omega t plus delta delta is the phase difference between the path due to the path जो है यहां पर अब by superposition by superposition of light waves light waves के superposition के वज़े से क्या होगा आपके पास y बराबर जो होगा वो y1 plus y2 के बराबर हो जाएगा जैसा कि Thomas Singh ने suggest किया था तो y is equal to A1 sine omega t a2 sine omega t plus delta simply तो यहां पर आप लिख सकते y a1 sine omega t यहां फॉर्मिलो लगा दो sine a cos b cos a sine b यहां लिख दे रहा हूं है plus a2 sine delta cos omega t ठीक है कौन सा फॉर्मिलो लगा यहां पर sine a cos b cos a sine b तो आप क्या कर सकते हैं omega t का टर्म यहां पर है omega t का टर्म यहां पर है दोनों एक साथ हो सकते हैं तो हम यहां पर लिख सकते हैं y is equal to a1 plus a2 cos delta sine omega t plus a2 sine delta cos omega t इस तरह से हमने कर दिया है observation point अगर आपने fix रखा है इनका amplitude नहीं change कर रहे हूं तो जो bracket quantity यह भी fix हो जाएगी यह bracket quantity भी fix होगी तो हम माल ले let a1 plus a2 cos delta is equal to some constant ताकि पहले भी इस तरह से किया था super position principle में याद करिए तो a a cos कुछ phi कह दे a cos phi और ऐसे ही a2 sine delta is equal to a sine phi यहां पर क्या है यहां पर आपके पास a और phi क्या है कुछ constants हैं जिसको कि हम calculate कर सकते हैं तो ऐसा करने पर so y is equal to क्या हो गया a cos phi sine omega t plus a sin phi cos omega t यह हो जाएगा यहां से a हो जाएगा sin omega t plus 5 simply तो यह हमारे पास आ गया कि जब यह दो sine waves आपस में super impose करेंगी यह दो sine wave आपस में super impose करेंगी तो इनके super position के बाद जो resultant wave होगी यह जो दिख रही है यह resultant wave भी कैसी है sinusoidal wave है यह भी sinusoidal wave है और इसमें भी कोई भी difference नहीं है difference क्या है amplitude का यहाँ amplitude a1 a2 है यहाँ amplitude a है यहाँ पर phase कुछ था दोनों में अंतर delta था लेकिन जो resultant wave बनी इसमें अपने एक phase phi है अब यह phi और यह a हम calculate कर सकते है suppose हमने इसको equation number 1 कहा equation number 2 कहा जैसा कि पहले भी हम लोग इस बारे में चर्चा कर चुके हैं बता चुका हूँ मैं आपको कि यह हमारा interest intensity में है क्योंकि intensity वो चीज है जिसको कि हम physically observe कर सकते है तो हम इस चीज चो calculate करना सकते है एको और एको calculate करने का तरीका क्या है हम equation number 1 और 2 को square करके add कर दे तो जब आप add कर दोगे तो super position के बाद जो आपके पास resultant wave आ रही है उस resultant wave का amplitude आपको मिल जाएगा तो चले यहाँ पर लिख सकते हैं है तो सकते हैं कले गरते मैं है सकते हैं क्हें डाटीण फेक्स्टलन देश değişकें T कि जुद्टेंट टूट्ट क्या होगा a की वैल्यू को करने के लिए हम इसको स्कॉाइर करके एड कर दे इसका करके एड करने का मतलब है A2 sine delta का square करनों इसे square हो जाएगा यह हो जाएगा A2 यहां से हो जाएगा A1 square A2 square cos square delta plus 2 A1 A2 cos delta plus A2 square sine square delta तो यह और यह आपस में common कर सकते हैं तो यह हो जाएगा A1 square इहां पर मैंने स्कॉर्मूला एक बड़ा इंपॉर्टन डिलेशन आ गया जो यह दिखा रहा है कि जो रिजल्टन वेव बनी है superposition के बाद उसकी जो intensity intensity क्यों कह रहे है जो कि मालूम है हमें कि intensity जो होती है वो amplitude के square की proportional होती है तो इज़र के लिए हम मालने square के ही बराबर होती है तो आपके पास क्या है अगर आप लिखना चाहते हो कि if A square is capital I capital I is the intensity of the resultant wave जो कि superposition के बाद बनी है अगर I2 है we get तो हमारे पास क्या हो जाएगा हमारे पास हो जाएगा I is equal to I1 not square I2 plus 2 under root I1 I2 under root के बाहर यह एक और relation है हमारे पास आ गया इस formula को चाहे हम amplitude के टर्म में लिखे चाहे हम यहाँ पर लिखे अब एक खास बात देखो अगर आप source को नहीं change कर रहे हो तो A1, A2 fix रहेंगे तो amplitude उनके fix है change क्या हो सकता है delta delta क्यों change होगा अगर हम अपने observation point को बदलेंगे सवाल है observation point को क्यों बदलेंगे क्योंकि हम पूरे परदे पर जो हमारी screen है उस screen में हम देखना चाहते हैं कहा bright बनी कहा dark बनी तो हम उस screen के हर point को देख रहे होंगे ऐसा तो नहीं कि हमने अपने सारा ध्यान के वाल इसी point पर focus कर दिया है अरे भाई interference pattern तो पूरे screen पर बनाए न यहाँ काली पट्टी यहाँ चमगीली यहाँ काली यहाँ चमगीली तो distribution तो पूरे screen पर हुआ है तो आप कभी observation point कभी यहाँ देखो कभी यहाँ देखो कभी यहाँ देखोगे तो अगर अपनो observation point चेंज कर रहे हो तो उस observation point के change होने की वज़े से क्या change हो रहा होगा delta की value अब कितना change हो सकता है delta की value तो कुछ भी हो सकता है लेकिन बस एक सर्थ यह रहेगी कि delta की हम वही value चूज करेंगे जिससे cost किया तो maximum value आजाए या cost की minimum value आजाए तो cost की minimum value या minimum value क्या कहो minimum value कितनी हो सकती है minus 1 cost में तो 0 के बाद minus 1 भी हो सकता है तो minimum तो minus 1 हुआ और maximum कितना हो सकता है 1 तो जड़ा यहां से देखो अगर cost 1 हो गया यह value 1 हो गई तो यह formula क्या हुआ a square plus b square plus 2ab और अगर cost की value minus 1 हो गई तो यह minus हो जाएगा a square plus b square minus 2ab ओके तो cost की value अगर maximum value पे पहुँच जाता है 1 पर तो हम maximum a square यह maximum i देखेंगे और अगर cost की value minus पे आ जाता है तो हम एक minimum intensity को देखेंगे तो अब हमें इस formula से यह दिखाई पढ़ रहा है कि the nature of suppose this is equation number 3 तो the value of a square strongly depends upon the value of cos delta तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि equation number 3 है equation number 4 है इसको ना लिखें यहाँ पर लिखें in equation 3 in equation 3 the value of a square depends upon किस पर depend कर रहा है depends upon cos delta factor इस factor पर ही depend कर रहा है तो पहला case लेते हैं मेला case लिखते हैं कि cos delta की value 1 है तो cos delta की value 1 है तो हम क्या लिख सकते हैं a square को लिख सकते हैं a max square a उसमें maximum होगा amplitude maximum होगा तो फिलहाल ऐसा लिखने पर cos this so a square hence आपके पास हो जाएगा a max square is a1 square plus a2 square plus 2 a1 a2 को को आप 1 रख चुके हो यह लिख सकते हो a max square is a1 plus a2 का whole square है ना यह निकल क्या रहा a square plus b square plus 2 a b तो यहां से आपके पास अगर हम a max को i लिख दे तो maximum intensity कितनी हो जाएगी maximum intensity हो जाएगी a1 plus a2 का whole square तो यह आपके पास आ गया कि जब cos की value 1 होगी यानि एक ऐसी position screen पे होगी एक ऐसा observation point आपके पास होगा जब cos की value 1 हो जाएगी cos ऐसा phase होगा कि उसकी value 1 हो जाएगी तो उस समय आपको maximum intensity दिखाई पड़ेगी और maximum intensity जहाँ दिखाई पड़ेगी इसका मतलब वहाँ चमक बहुत ज्यादा होगी तो यहाँ पर कहेंगे this is the condition of bright fringe ब्राइट पट्टी होती है इसके को fringe कहते है this is the condition of bright fringe अब जड़ा इसके बारे में देखो cos के बारे में समझो यह बहुत समझने वाली चीजे बहुत प्रूरी है कि as cos delta is equal to 1 बताओ cos 1 कब कब होता है देखो गई cos 1 कब होता है जब cos 0 होगा तो इसकी value 1 होगी ठीक है उसके बाद एक चक्कल भूम जाओ तो कितने आ जाओगे 2 pi फिर एक चकल भूम जाओ तो क्या जाएगा 4 pi फिर एक चकल भूम जाओ तो कितना आ जाएगा 6 pi इसका मतलब है कि अगर हम कहें 2 n pi जहां n की value 0, 1, 2, 3 ऐसा रख सकते हो तो जब n की value 0 रखोगे आप लोग तो 0 आएगा, n की value 1 रखोगे तो 2 pi आएगा, n की value 2 रखोगे तो 4 pi आएगा तो यानि की cos 0 जब जब होगा, 0 पर 2 pi, 4 pi, 6 pi, 8 pi, 10 pi वो सारी value इससे calculate की जा सकती है तो हम लिख सकते हैं, cos delta 1 कब होगा, जब cos 2 n pi होगा, यानि की error equivalence से देखें, तो delta किसके बराबर है 2 n pi के और जहां n क्या है, n is 0, 1, 2, 3 इस्तारी value रखता है अब अगर delta 2 n pi है, तो ये जो delta है, या तो खोगो, जो हमने इस शुरुआत किया था आज ये class की, तो मैंने सबसे पहले बताया था कि delta क्या है, phase difference है, तो अगर delta phase difference 2 n pi है, तो इसका मतलब ये है, कि जब-जब phase difference 2 n pi होगा, तब-तब i max वाली condition वहाँ पर आ जाएगी, वहाँ लागू हो जाएगी, ओके इसका ये मतलब है, तो अब आप the corresponding path difference, तो आप रिखोगे, the corresponding path difference, तो path difference का formula क्या था, delta x बराबर lambda by 2 pi, phase difference जो कि आपने माना था, तो delta x बराबर हो जाएगा, lambda by 2 pi, और इसकी value हो जाएगी, 2n pi, pi pi cancer, 2, 2 cancer, तो हो गया, n lambda, तो बस याद रखिएगा हमेशा, वह स्टीच को बॉक्स में आप बना ले, कि जब भी हम bright की बात करेंगे, चमकीली fringe की बात करेंगे, तो हमारा path difference 2n pi होगा, और जो path difference है, वो n lambda कहा जाएगा, तो समय उसकी value को हम n lambda कहेंगे, यह एक बहुत जरूरी condition निकल के आई है, bright fringe के लिए, और इसको आपको finger trip पर याद रोना चाहिए, अब practice करोगी, बार-बार लगाओगी, तो याद भी हो जाए, कोई इतनी बड़ा issue नहीं है, ठीके, यह हो गया case 1, अब आते है case number 2 पर, is 2, cos delta minus 1, जो cos delta minus 1 हो जाएगा, तो a square कितना हो जाएगा, a minimum, a की minimum value आजाएगी, so, we get, रही क्या मिलेगा आपको, a minimum square is a1 square plus a2 square minus 2 a1, a2, यह हो जाएगा, a1 minus a2 का whole square, तो i minimum amplitude हो गया है, तो intensity भी यहाँ का minimum होगी, तो minimum intensity जो होगी, that is the condition of, this is the condition of what, dark fringe, इसको हम, dark fringe की condition कहते हैं, अब जड़ा इसके बारे में सुचलो, cos delta minus 1 किसको बिलॉं करता है, ज़र देखो, cos की value minus कब होती है, जब pi होगा, तो cos pi जब होगा, तो minus 1 होगा, अब यहाँ से भूम के आओ, एक चक्कर, तो pi में फिर जोड़ोगे, तो 3 pi हो जाएगा, फिर एक चक्कर भूम के आओ, तो 5 pi हो जाएगा, फिर एक चकर भूम के आओ, तो 7 pi हो जाएगा, इसका मतलब जब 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 delta की value, pi, 3 pi, 5 pi, 7 pi, और ऐसे होते रहेगी, तब तब cos की value minus 1 हो जाएगी, तो इसको generalized form में कैसे लिख सकते हैं, 2n plus 1 pi, 2n plus 1 pi, कैसे लिखा, n की value 0 रखो, जैसे n 0 रखोगे, तो 0 plus 1 into pi, pi, n की value 1 रखा, 2 into 1 plus 1 3, 3 pi, 2 रखा, 2 to the 4 plus 1 5, 5 pi, 3 रखा, 3 to the 6 plus 1 7, 7 pi, तो सारी condition आपको यहाँ पर निकल के आ रहे हैं, तो अब आप इसको ऐसे लिखो, cos minus 1 को लिख सकते हो, cos 2n plus 1 pi, तो delta की value हो जाएगी, 2n plus 1 pi, जैसे यहाँ पर bright fringe के लिए part phase difference 2n pi था, तो dark fringe के लिए phase difference 2n plus 1 pi होगा, अल्सो अगर हम part difference निकालना चाहें, phase difference के हिसाब से, तो lambda by 2 pi, 2n plus 1 pi, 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 pi cancel, तो part difference आगया, 2n plus 1, lambda by 2, this is another very important result, तो यहाँ पर, हम dark के लिए condition के निकाल के आ रहे हैं, 2n plus 1 pi, और phase difference के लिए है, 2n plus 1, lambda by 2, यह n lambda है, यह 2n plus 1, lambda by 2, तो इस तरह से, mathematically, thomasian, superposition की principle का इस्तमाल करके, एक बहुत ही बहतर तरीके से, automatically, कोई भी forcefully, हमने यहाँ पर कोई भी concept थोपा नहीं है, और हम पा रहे हैं, कि हम bright fringe condition और dark fringe condition बहुत अच्छे तरीके से, यहाँ पर calculate कर ले रहे हैं, यह चीज़े आपने 12 पर पढ़ी है, यहाँ पर एक रुक करके समझने वाली बात है, कि आखिर इसका physical मतलब क्या होगा, इसको graphically क्या हम बना सकते हैं, इसका कि हम लोगों ने superposition principle graphically बनाया था, तो कि graphically हम इन dark और bright condition को किसी तरह से समझ सकते हैं, जहाँ इतना सारा गड़ इतना करना हो, इसको visualize कैसे करें, most important thing in physics is how you visualize the things, how you relate the mathematical concept with some kind of geometry, some kind of graph, or some kind of that, मतलब उस तरह का illustration आप उसको add कर ले हो, अगर ऐसा कर ले गए, पोसिस तो होती, ज़रूरी नहीं हर बार हो, लेकिन अगर ऐसा add कर ले गए, then you will get the most clear view of that concept, that is, you can say, now you know the concept, किसी चीज़ को समझना, किसी चीज़ को जानना, किसी concept को समझना, वो इस्थिती होती है, जह हम उसको graphically, mathematically, philosophically, verbally, इस तरह से इतनी चंताएं हम विक्सित कर ले, समझने में, किसी को बताने में, या खुद को convince करने में, तो सिर्फ रत लेना, रतना, इस नोट रेए गुड़ सलूशन, in some case it looks attractive, even practical, बट इस नोट अल्टिमेट सलूशन, जब आप करते हैं, now I got the concept, it means that आप उसको graphically, philosophically, verbally, mathematically, कई तरीकों से समझ रहे हो और समझागी रहे हो, that is the meaning of knowing a concept, okay, so in next episode, we will discuss the graphical representation of these conditions, bright or dark, इस नोट रहे हो, इनको हम लोग समझेंगे, चलिए फिर, अपना ध्यान रखी, have a nice day, take care. झाल मुकित अपना हो,ot our supporter of my God." झाल मुकित सुआए चुझक हो. झाल मुकित सको का कि मुकित ryglरिताा दुआए उससका झाल Sत.